दहेज में आया ये सब। अरे क्वेश्चन मार्क Bagga ने Bagga ने आज जो वीडियो डाला है, दहेज। अब भैया सब लोग कह रहे थे, ऊपर सोफा दिख रहा है, झूला दिख रहा है, बेड दिख रहा है, अलमीरा दिख रही है, सामान छुपाया जा रहा है, आया जा रहा है, गोल्ड आया, आ रहा है। तो दहेज बोला जा रहा है क्योंकि देखो भाई, पहले तो सामान दिखा नहीं, एकदम से इस टाइम ही दिख रहा है। तो Bagga ने सोचा कि आज मैं एक वीडियो बनाता हूँ लोगों को पागल बनाने के लिए, ताकि आगे जाके कोई दिक्कत ना हो। भाई बग्गी भी मेरे पे डोरी का केस ना कर दे। आपको याद होगा ऐसा एक अंकुश और प्रीतो ने भी वीडियो बनाया था, जब उसने कहा था कि नहीं मेरे को चाहिए नहीं था लड़की लड़की पढ़ी लिखी होनी चाहिए, तो कुछ उस प्रकार से नकल की गई है। स्क्रिप्ट राइटर मास्टरमाइंड जिज्जा घर पे है, उसने इन दोनों, इन लोगों को बताया कि चल तुम लोग इस तरह वीडियो बनाओ कि आने वाले टाइम पे वो भी कहीं कुछ इस तरह की डोरी डोरी का केस तेरे पे ना कर दे। भाई यहाँ पे डोरी लिया गया है, मतलब लेके भी ये बोला जाए कि नहीं हमने नहीं लिया, मैं इसके अगेंस्ट हूँ, इस प्रथा के अगेंस्ट हूँ। सो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से आज हुआ है। वाह भाई वाह, पहले चोरी और ऊपर से सीना चोरी। So friends welcome to my channel, it's me Swati. कैसे हैं आप लोग? आ, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए सारे रिएक्शन चैनल्स लोग भी सवाल उठा रहे हैं कि ये सब सामान दिख रहा है तो दहेज में ही आया है। लोग भी इसीलिए सवाल उठा रहे हैं क्योंकि अपनी बेटी के टाइम पे जो मिल बांट के उसके पति ने और तुम्हारी घर की बेटी ने सामान लिया था, डाइनिंग टेबल और सोफा कम बेड, बस दो चीज़ें, उसको दहेज में लिखा गया। तो अब जो इतनी सारी चीज़ें दिख रही हैं और आने वाले टाइम पे और दिखेंगी, तो ये सब क्या है? तो उसका आज एक पूरी स्क्रिप्ट तैयार गई, एक नाटक किया गया Bagga द्वारा, और आज उस पर ही हम लोग बात करेंगे। तो गुड इवनिंग सबको, मेरी वीडियोस का इंतज़ार रहता है, आप वीडियोस ही नहीं डालते, मैं अपने काम में बहुत बिजी रहता हूँ। आजकल शादी की तैयारियां चल रही है, उसमें बिजी रहता हूँ। बहुत सारे मेरे को कमेंट्स आ रहे थे कि लोग ब्लेसिंग्स भी दे रहे हैं और एक चीज़ मुझको क्लियर करनी है, तो खुल कुल मिला के आज इसको बड़े जिज्जा द्वारा स्क्रिप्ट दी गई है कि चल जाओ और ये सब क्लियर कर, अरे डोरी से रिलेटेड बातें, ताकि कल को भैया हम पे ये केसेस वगैरह एलिगेशंस ना आ जाए। उससे पहले मैं कोकोनट ऑयल लगा लेता हूँ फेस पे, बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो रही है, स्किन उतर रही है, ऐसा लग रहा है जैसे छिलका निकलता है। आप लोग बताओ कि कैसे <clears throat> कैसे इसको खुश्की को रोका जाए। फेशियल नहीं कराया मैंने क्योंकि और ड्राइनेस होगी इससे। बाकी कुछ लोगों ने नीचे बोला है कि हनी एलोवेरा लगाओ, सीटाफिल क्रीम लगाओ। और मेरी आउटफिट बताओ, आज इसने वाइट शर्ट और ब्लैक पैंट पहनी थी, कैसा लग रहा हूँ मैं, है ना। आज स्पेशली तैयार हो के भैया, अब शादी में कुछ दिन रह गए, Bagga की कहीं जाने मतलब उसको बंद हो गया कि जा नहीं सकता हूँ। मेरा पेट भी कम हो गया, थोड़ा सा पेट अंदर करके <laughs> Bagga मामा एक्टिंग कर रहा है कि पेट भी कम हो गया है। और काफ़ी रिलेटिव्स बोल रहे थे कि तू कमज़ोर हो गया अब, तो Bagga बोल रहा है कि मैं कमज़ोर नहीं फिट हो गया हूँ।
अब कोई भी कपड़े पहनो तो सूट कर रहे हैं, पहले टम्मी निकलना होता था। मैंने खाना भी बहुत कम कर दिया क्योंकि ज़्यादा खाना खाने से भी सेहत खराब होती है। भाई ये तो इन्होंने अपनी बड़ी जिज्जी से ही सीखा है, one meal in a day लो, करो, है ना? और फेस का सारा ग्लो गायब हो गया है उनके। कल घर आकर मैंने साढ़े चार बजे खाना खाया था, मैं खाना खाना ही भूल गया था। आज मैं और सौरभ भैया, भाई सौरभ भैया मौसी वाले के लड़के नहीं, ये जो इनका फ्रेंड है सौरभ भैया मौसी की लड़की है पूजा दीदी। I think ये पूजा व्लॉग्स करके हैं, ये पहले भी उनके साथ हिमाचली व्लॉगर पूजा उनके साथ ये वीडियो बना चुके हैं, उसी की बात कर रहे हैं। उनको हम लोग इनविटेशन देने गए थे और कल वो घर पे नहीं थी आ, कहीं गए हुए थे, उनके किसी के संस्कार वगैरह में गए थे। कल हम स्पेशल वहाँ पे गए थे, हमारी दीदी के हस्बैंड और सौरभ भैया की रिश्तेदारी निकल गई। मतलब वहाँ पे जो पूजा दीदी के हस्बैंड थे शिव, वो बहुत अच्छे थे। हमारे जी शिव जीजा जी बहुत अच्छे थे, हमारा इतना आदर सत्कार किया उन्होंने। इनविटेशन सारे हमने दे दिए हैं अभी तक, जो दो सौ तीस कार्ड हम लोगों ने बांट दिए, गांव में डेढ़ सौ कार्ड और बांटने अभी रह गए हैं। हैं गांव में अभी इतने कार्ड रह गए हैं। कुल मिला के यार Bagga ने खुद ये चीज़ कबूल लिया। जब हम लोग कह रहे थे ना कि रिश्तेदार तो है नहीं, नान के साइड से कोई जाएगा नहीं, और गांव में भी इन लोगों को बॉयकॉट किया हुआ है, तो अब इन्होंने बोल दिया रिश्तेदार तो सौ से नीचे हैं, लेकिन बाहर से मेरे दोस्त, अब दोस्त भी देखिए सरकारी ऑफिसर जेई, मतलब बोलने से पहले तुम्हें शर्म नहीं आई Bagga? खैर मुझे याद आया कार्ड में इन्होंने सरकारी कॉन्ट्रैक्टर भी लिखवाया था, तो झूठ बोलने में क्या जाता है। अब ये थोड़ी बोलेंगे मेरे ड्राइवर फ्रेंड्स जिनके साथ मैं ढाबों में खाना खाता हूँ। खैर यहाँ पे यूट्यूब पे स्टाइल मारने के लिए क्या जाता है, आसपास के जितने भी नोन है सबको मैंने इनविटेशन गया है, सब बहुत ज़्यादा खुश हैं। फेस पे मैं कोकोनट ऑयल लगा लेता हूँ क्योंकि ड्राइनेस बहुत ज़्यादा हो गई है। <coughs> ये जो ऑयल है ये मैंने अपनी बड़कन्नी जिज्जी को बोल के मंगाया था, ये ऑयल ख़त्म हो गया था और मेरे को तो टाइम ही नहीं मिलता कुछ लाने का, मैं इतना बिजी हूँ। सौरभ भैया और ताया जी के जमाई ने मेरा बहुत साथ दिया, फटाफट सारे कार्ड्स बंटवा दिए। मुझे गाड़ी बाहर लेके जाने से भी मना किया गया, पंडित जी ने मुझको मना किया है कि नहीं अब तुम गाड़ी लेके बाहर नहीं जा सकते हो। आंचल ने और दोस्तों ने भी बोला है कि अपने हाथ में मम्मी ने मुझको ये बंधवाया है सरसों के दाने, अपने वॉलेट में भी मैंने कुछ दाने डाले हैं ताकि किसी से नुकसान से बचाता है, है ना, ये कुछ भी नुकसान ना हो। ये मेरी अलमीरा की हालत है। फिर अलमीरा दिखाई गई है जो न्यू इन्होंने इंस्टॉल कराई है। जब आंचल आएगी तब इसकी हालत अच्छी होगी। भाई आंचल आएगी तो अच्छी होगी या और बिगड़ेगी, क्योंकि तुम्हारी छुटकन्नी जिज्जी की वहाँ की अलमारी हमने सब कई बार देखी है कितनी गंदी रखती थी, उससे अच्छा तो भैया उनकी मम्मी और अंकुश की अलमारी रहती थी। आप लोग बोलते हो आपकी सिस्टर्स ऐसी हैं वैसी हैं, देखो मेरी सिस्टर्स ने रूम को कितना अच्छे से साफ कर दिया है। मैं रूम सुबह ऐसे छोड़ के चला गया था, बहनों ने सारा रूम साफ कर दिया। ये मत धोना, ये बस मुझको मैट धोना है।
और एक कमेंट था सर पे कि एसी कौन लगाता है, तो देखो मेरे रोशनदान है लगा है ऊपर, अभी मुझको फ़ैन भी क्लियर करना है, साफ करना है। और काफ़ी लोगों ने कमेंट आया कि ये बेड आपने दहेज में लिया, तो फिर Bagga मामा फाइनली आया भैया अपने टाइटल पे जो इसने लिखा है। तो मैं क्लियर कर दूं, मैंने कोई dahej nhi liya, ये मुझे पसंद नहीं। दहेज सिस्टम के मैं अगेंस्ट हूँ, मैं ना दहेज लेना जानता हूँ ना मैं दहेज देना जानता हूँ। हाँ, बोलने में क्या जाता है दोस्तों, कौन सा ये लोग बाद में क्लियर करेंगे, सामान सारा आपको दिख जाएगा, ठीक है, और अभी दिख भी रहा है। लोग पागल थोड़ी है जो सोफा देख रहे हैं, सोफा एकदम से कैसे आ गया? अगर ये लोग खुद सोफा खरीद के लाते तो इस चीज़ का बार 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 सौ बार तो अपनी वीडियो में ज़रूर बताते, तो एकदम से सोफा कहाँ से आया? हाँ, कितना भी झूठ बोल लो, लोग समझ चुके हैं Bagga। मेरे को कुछ भी नहीं लेना लेना, कोई कुछ भी बोले यूट्यूब वीडियो पे, मैं जब खुद कमा सकता हूँ तो क्यों लेना। हाँ भाई, ये बात तो है, अपने बहनों को दिखा दिखा के, बहनों की लाइफ, पर्सनल लाइफ बेच बेच के, बहनों के बच्चे को दिखा दिखा के तो कमाया अब तक। बहनों के बिना तो मैं कुछ कर ही नहीं सकता हूँ, है ना Bagga मामा? मुझे ये सब पसंद भी नहीं है, ये कल्चर बिल्कुल बंद होना चाहिए। हाँ, अगर लड़की वाले दहेज देते हैं तो लड़के वालों को भी दहेज देना चाहिए, लड़की वालों को। तो आंचल सुन रही हो ना, देखो क्या बोल रहे हैं। तो Bagga मामा, जितना तुम ले रहे हो आंचल से उतना दिया कि नहीं दिया, ये भी बता दो साथ साथ। खैर ये तो छोड़ दो, जो वहां से तुम लोगों को इतना सब कुछ शगुन में सामान मिला, तुमने वो काय को नहीं दिखाया? गोल्ड ज्वेलरी जो मिली वो क्यों नहीं दिखाया? और भी भैया हम टाइम टू टाइम अपने सोर्सेज जो हमें बता रहे हैं, हम बता देंगे आपको कि क्या क्या मिल रहा है। मम्मी जी की गोल्ड रिंग, दोनों जिज्जियों के गोल्ड इयररिंग्स, खैर और भी बहुत कुछ छुपाया गया है। और मैं तब तैयार हूँ दहेज के लिए जब जितना वो लोग देंगे उतना हम लोग लेंगे। जब गरीब परिवार की लड़की की शादी होती है तो उसके पापा को सबसे ज़्यादा टेंशन होती है दहेज के लिए पैसा जोड़ना, है ना। इतना खर्चा शादी में नहीं होता है, पैसा नहीं लगता है जितना पैसा डोरी में लगता है। Bed, washing machine, cooler, AC, bike demand सभी करते हैं, एलईडी टीवी भी, इसमें बहुत पैसा लगता है। गरीब परिवार की बेटी के बाप को हमेशा टेंशन रहती है कि हम कैसे शादी करेंगे। तो मैं डो-, डोरी सिस्टम के अगेंस्ट हूँ। मतलब डोरी सिस-, डोरी लो भी और फिर बाद में एक वीडियो बना दो कि हमने डोरी नहीं ली है। हाँ, आप लोग ऐसे मत बोलो, मैं इसके अगेंस्ट हूँ। वाह भाई वाह, मैं बढ़ावा नहीं देना चाहता। अगर आज कुछ ले लिया तो आने वाले टाइम पे इसे रोक नहीं पाएंगे। इन फ्यूचर मेरे जैसे और दस लोग आएंगे तभी सिस्टम <laughs> रुकेगा। सुनो Bagga ड्राइवर, ज़्यादा बकवास मत करो। तुम जैसे लोग ही हैं, ठीक है, और तुम्हारी फैमिली जैसे लोग ही हैं जो सामने वाली फैमिली पे क्रिटिसाइज करते हैं, उन्हें डोरी डोरी के नाम से एलिगेशंस लगाते हैं उनकी फैमिली पे, उनको बदनाम करते हैं, ठीक है, जबकि उन्होंने कुछ डोरी मांगी नहीं होती। तुम जैसे लोग हैं जो डोरी खुल खुल के मांगते हैं, लेकिन इस तरह के वीडियो बना के अपनी जान बचा रहे हैं कि आने वाले टाइम पे भैया कोई आंचल हम पे केस ना कर दे, कोई झूठा फ्रॉड केस ना कर दे, है ना। और दस लोग आएंगे तब ये सिस्टम रुकेगा। तुम जैसे लोग दहेज को कम नहीं, तुम लोग तुम जैसे ही लोग होते हैं तो दहेज सिस्टम को बढ़ावा देते हैं। सबको सुकून मिलता है कि सामने वाले के विचार अच्छे हैं, कोई नाराज नहीं होता। भाई Bagga ने अपनी तारीफ करते हुए बोली है कि देखो मेरे विचार कितने अच्छे हैं। मम्मी पापा ने अपनी लड़की के लिए ऑलरेडी बहुत कुछ किया होता है, अच्छे संस्कार, उसकी परवरिश, पढ़ाई लिखाई पे खर्च। लड़के वालों ने कुछ स्पेशल थोड़ी किया होता है जो लड़की वाले दहेज दे। बाकी हाँ, तुम्हारे केस में तो समझ आ रहा है, तुम तो वैसे ज़्यादा पढ़े लिखे भी नहीं हो, क्यों Bagga मामा?
डिग्री तो मुझे बहुत दूर दूर तक लगता है, मुझे तो ये भी डाउट होता है कि तुमने डिप्लोमा किया जो तुम सिविल इंजीनियर बोलते हो, तुम्हारे केस में बिल्कुल ठीक है, तुम पढ़े लिखे ज़्यादा नहीं हो। हाँ, आजकल लड़की वाले ज़्यादा पढ़ी लिखी होती हैं और कोई ज़्यादा अर्निंग भी करता है। भाई जिज्जी ने, जिज्जियों के केस में यही तो हुआ था, अंकुश ज़्यादा प्रीतो जिज्जी अर्न कर रही थी, इनकी मम्मी भी बोलती थी मेरी बेटी दो लाख रुपए कमाती है एक महीने में, वो क्यों काम करेगी। हाँ, <clears throat> ये दहेज प्रथा बिल्कुल बंद होनी चाहिए, मैं इसके अगेंस्ट हूँ। और ये बेड मैं आंचल मेरी सासू माँ जब हम लोग शॉपिंग करने गए थे लहंगे की, है ना, तो हम लोग लुधियाना गए थे, वहाँ पे हम लोगों ने बेड पसंद करके ऑर्डर किया था और अपने घर पे मैंने मंगवाया था, पेमेंट ऑनलाइन की थी, तो इस चीज़ की पेमेंट मैंने करी थी। तुम लोग कह रहे हो दहेज में आया, मैंने ऑनलाइन पेमेंट करी थी। तो Bagga मामा तुमने ऑनलाइन पेमेंट करी थी तो ज़रा वो रिसिप्ट होती है ना, वो सब कुछ दिखा देना। हाँ, प्रूफ तो अब तुम लोगों से हम मांगेंगे। ये डोरी दहेज नहीं है, इन लॉज की तरफ से भी ये नहीं है। तुम लोग सोच रहे हो कि ये इन लॉज ने भिजवाया है, ये दहेज है डोरी है, तो नहीं, ये वो नहीं है। उन्होंने बोला था कि हम देंगे, बट उनके साथ काफ़ी देर बात करने के बाद मैंने उन्हें मना किया कि ये चीज़ें मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। उन्होंने अपनी लड़की को पढ़ाया लिखाया, बहुत ज़्यादा पैसा लगाया, दहेज तो घर पे पड़ा रहेगा, अगर लड़की पढ़ी लिखी है तो कल के वो कल को वो जॉब कर सकती है, अर्निंग कर सकती है। मतलब आज प्रॉपर स्क्रिप्ट लिखी गई थी और इसको कितना याद करने में टाइम लगा होगा। और बग्गे ने अपना फेस नहीं दिखाया, हो सकता है पेपर पे लिखा हो और पढ़ पढ़ के बोल रहा हो, है ना Bagga मामा। लड़की को अच्छी एजुकेशन परवरिश दी है उन्होंने, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए मैं इस चीज़ के अगेंस्ट हूँ, दहेज ना लेना चाहिए ना देना चाहिए, लेकिन यहाँ पे ये क्लियर केस है कि इन्होंने लिया है, ठीक है, और सामने वाले अंकुश को इन लोगों ने एलिगेशन झूठे लगाए थे डोरी का, तो इसीलिए हम लोग आज बात उठा रहे हैं। जब अपनी बेटी को थोड़ा बहुत सामान जो शगुन का देना था वो इन्होंने डोरी डोरी कर दिया था, तभी आज लोग सवाल उठा रहे हैं तुम पे, Bagga और तुम्हारी फैमिली पे, ठीक है। लड़की को बिल्कुल एजुकेशन दो, एजुकेशन होगी तो वो अपने पाँव पे खड़ी हो जाएगी, कुछ जॉब कर सकती है, ठीक है। और इस चीज़ को तो हम भी कहते हैं, लेकिन तुम लोग तुम लोग झूठे, तुम लोग मक्कार, ठीक है, तुम लोगों के मुंह से ये चीज़ें अच्छी नहीं लगती। एक साइड मेरी महारानी आंचल बैठी है भाई, वो डॉल बैठी थी, और एक साइड देखो ये टेडी बियर बैठा है, दोनों की लड़ाई हो गई है। ये बेड आपको कैसा लगा ज़रूर बताना। बाकी कुछ लोगों ने कहा था प्लास्टिक मत हटाओ, शादी वाला घर है, चाय वगैरह गिर जाएगी। मैंने पीछे की हटा दी, नीचे की मैंने इसलिए नहीं हटाई। और मेरा बेड आप लोगों को कैसा लगा बताना, मेरी थिंकिंग बताओ आप लोगों को कैसी लगी। बाकी आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। फिर आज कुछ टरू वालों के कमेंट्स रीड किए गए हैं जिसमें लोग भी पूछ रहे हैं, कुछ लोगों ने बोला है कि आंचल मोटी होती जा रही है, कुछ लोगों ने बोला है कि शादी की डेट बताओ, तो Bagga मामा ने डेट नहीं बताई है। कुछ भी देखिए क्लियर कट नहीं बताते हैं, सच बताते नहीं है, बातों को घुमा घुमा के बताना। बड़कन्नी जीजी की इंस्टाग्राम स्टोरी आपने देख ही ली थी, शादी वाला घर, शादी वाला घर था या वो क्या था, झूले पे झूल रही हैं, ऐसा पीछे से बस पहाड़ी म्यूज़िक लगा दो। चाय का कप रख, चाय का ग्लास रखा हुआ है और शूट कोई और कर रहा था, जिज्जा जी कर रहे होंगे और बिल्कुल ऐसी मतलब दुखी सी दिख रही है। तो कौन करता है ऐसे शादी वाले घर में? शादी वाले घर में तो भैया रौनकें लगी होती है, रिश्तेदार होते हैं, बच्चे होते हैं, हलवाई लगा होता है। इनके घर पे शादी वाले घर का एक भी अभी काम स्टार्ट नहीं हुआ है। खैर, कुछ लोगों ने ये भी क्वेश्चन पूछा, तुम हिमाचली कल्चर कल्चर करते रहते हो, तो Bagga मामा ने बोल दिया भाई हिमाचली कल्चर मुझको बहुत पसंद है, स्पेशली मुझे फोक डांस बहुत पसंद है। तो इस तरह से आज का वीडियो Bagga मामा ने दहेज प्रथा के मैं अगेंस्ट हूँ ये बोलते हुए, मतलब एक प्रॉपर स्क्रिप्टेड व्लॉग बनाया गया है ताकि आने वाले फ्यूचर में हम पे कोई केस ना लगाए, दहेज लो और फिर इस तरह की बातें करो। तो ऐसे लोग आपने कहीं देखे हैं? ऐसे लोगों को जूते पड़ने चाहिए। ऐसे लोगों को, ये उसी तरह वही तरह के लोग हैं जिनके घर में बहू बेटियां सुरक्षित नहीं रहती हैं दोस्तों। तो चलो, ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा आपको? अगर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।